Hello Children, तो हमने अपनी पहली वीडियो में बड़ी उकी मात्रा की पहचान और उचसे कुछ शब्द बनाए और इस वीडियो में हम अपना written पार्ट पूरा करेंगे तो हमारे पार्ट का नाम है बड़ी उकी मात्रा और हमारा पहला टॉपिक है बड़ी उकी मात्रा वाले दस शब्द लिखें यहां मैंने बड़ी उकी मात्रा वाले दस शब्द लिखें हैं ऐसे ही आपको अपने कॉपी में लिखना है मैंने लिखा है क, प, प, में बड़ी हुकी मात्रा, र, ब, पूरब, ख, प, प, में बड़ी हुकी मात्रा, ज, ज, में आकार, पूजा, ग, क, क, में आकार, ज, ज, में बड़ी हुकी मात्रा, काजू, घ, क, ब, ब, में बड़ी हुकी मात्रा, त, र, कबूतर, अंग त, र, र में आकार, ज, ज में बड़ी उकी मातरा, तराजू ज, त, र, ब, ब, में बड़ी उकी मातरा, ज, तरबूज छ, स, स में बड़ी उकी मात्रा, र, ज, सूरज, ज, भ, भ, में आकार, ल, ल, में बड़ी उकी मात्रा, भालू ज, फ, भ, में बड़ी उकी मात्रा, ल, द, द, में आकार, न, फूलदान, य, ज, ज, में बड़ी उकी मात्रा, त, त, में आकार, जूता तो ये बड़ी उकी मात्रा वाले दस शब्द हैं, आपको भी ऐसे ही अपने कॉपी में लिखने हैं और हमारा दूसरा टॉपिक है चित्रों के नाम लिखें यहां मैंने चार चित्र बनाये हैं क ख ग ख और इन चित्रों के नाम लिखें हैं तो पहले मैंने बनाया तर्बूज क तर्बूज और यहां लिखा त र ब ब में बड़ी होगी मादरा ज, तरबूज, ख, यहां मैंने बनाया सूरज, और लिखा, स, स में बड़ी हुगी मात्रा, र, ज, सूरज, ग, यहां मैंने बनाया फूलदान, और लिखा, फ, फ में बड़ी हुगी मात्रा, ल, द, द में आकार, न, फूलदान, और यहां मैंने बनाया, काजू, घ, ग, काजू, और लिखा क, क में आकार, ज, ज में बड़ी उकी मात्रा, काजू, ऐसे ही आपको अपने कौपी में चित्र बनाने हैं, और चित्रों के नाम लिखने हैं, और हमारा तीसरा टॉपिक है, बड़ी उकी मात्रा लगा कर सही शब्द बनाएं, तो यहां मैंने कुछ तो यहां मैंने लिखा क, त, र, र में आकार, ज, तो इसको सही बनाएंगे, त, र, र में आकार, ज, ज में बड़ी उकी मात्रा, तराजू, ख, त, र, ब, ज, इसको सही बनाएंगे, त, र, ब, ब में बड़ी उकी मात्रा, ज, तरबूज, ग, प, र, ब, इसको सही बनाएंगे, प, प में बड़ी उकी मात्रा, र, ब, पूरब, ग, स, र, त, इसमें बड़ी उकी मात्रा का प्रयोग करेंगे और सही बनाएंगे, तो ये होगा स, स में बड़ियू की मात्रा, र, द, सूरत, अंग, फ, ल, द, द में आकार, न, इसको सही बनाएंगे और ये होगा फ, फ में बड़ियू की मात्रा, ल, द, द में आकार, न, फूलदान, तो बड़ियू की मात्रा लगाकर सही शब्द बनाने है और हमारा चौथा टॉपिक है चित्र देखकर सही शब्द पर गोल करें यहां मैंने कुछ चित्र बनाए है और यहां कुछ शब्द लिखें है और इन चित्रों को देखना है और इन शब्दों को पढ़ना है कि यह शब्द सही है या नहीं तो यहां मैंने बनाया तराजू, क, तराजू, अब हम यहां देखेंगे, त, र, र में आकार, ज, ज, में बड़ी हूँ की मात्रा, तराजू, तराजू, तो हम इस पे करेंगे गोल, ख, फूल, स, स, में बड़ी हूँ की मात्रा, र, त, सूरत, फ, फ, में बड़ी हूँ की मा ल, फूल, फूल, तो हम इस पे करेंगे कोल, ग, सूरज, प, प, में बड़ी हूँ की मातरा, र, ब, पूरब, फ, फ, में बड़ी हूँ की मातरा, ल, फूल, स, स, में बड़ी हूँ की मातरा, र, ज, सूरज, सूरज, तो हम इस पे करेंगे कोल, ग, तरबूच, त, र, ब, ब में बड़ियों की मातरा, ज, तरबूच, तो हम इस पे गोल करेंगे तो हमने बड़ियों की मातरा की पहचान करना, उच्छे कुछ शब्द बनाए, कुछ वाक्य भी देखे और हमने अपना रिटन पार्ट भी पूरा गिया उमीद करती हूँ कि इस वीडियों से आपको बड़ियों की मातरा पहचानने में और सीखने में काफी मदद मिली होगी थैंक यू